Hello friends, welcome to highstudy. IDBI bank, industrial development bank of India, ये एक लिमिटेड बैंक है, तो इसमें एक रिक्रूटमेंट आई हुई है। ये जो रिक्रूटमेंट है किस पोस्ट के लिए है, तो स्पेशलिस्ट कैडर ऑफिसर की रैंक के लिए रिक्रूटमेंट आईडीबीआई में आई है। इसकी क्या क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, क्या क्या एग्जाम पैटर्न है, क्या क्या syllabus है, फॉर्म कब से स्टार्ट होगा, सारी इन्फॉर्मेशन आप लोगों को इस वीडियो में मिलने वाली है। तो एक एक करके देख लेते हैं। सबसे पहले जो डेट दे रखी है, starting date of online registration and payment of application fees, तो इसका जो फॉर्म है वो 1 जून 2023 से स्टार्ट हो जाएगा, तो आप लोग 1 जून से भर सकते हैं। उसके बाद फॉर्म भरने की जो फाइनल जो अंतिम तिथि रहेगी वो डेट रहेगी आप लोगों की 15 जून तक। मीन्स आप लोगों के पास सिर्फ और सिर्फ 15 दिन मिलेंगे इस फॉर्म को भरने के लिए। उसके बाद नेक्स्ट देख लेते हैं, cut off date for eligibility criteria, age, qualification, experience. तो क-, क्या कट ऑफ डेट रहेगी वो 1 मई 2023 रहेगी। Candidate are strictly advise to apply after ensuring the eligibility. अगर आप लोग एलिजिबिलिटी रखते हो तभी आप लोग इस फॉर्म को अप्लाई कर लिएगा। Only, only for one post, अगर आप लोग अप्लाई करते हैं तो सिर्फ और सिर्फ आप लोग उस एक पोस्ट के लिए ही अप्लाई कर पाएंगे। The candidate who apply appear short listed bank recruitment shall not be examine the process of registration of only fees dispose. जब आप लोग अपनी फी डिपॉजिट करोगे तभी आप लोग इसके लिए अप्लीकेबल होगे। उसके बाद जो नेक्स्ट इसमें देखना आप लोगों को नंबर ऑफ वैकेंसी देख लेते हैं कि टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी कौन कौन सी है। सबसे पहले आप लोगों की जो पोस्ट है ऑडिट की पोस्ट है, कॉर्पोरेट स्ट्रेटजी प्लानिंग डिपार्टमेंट में है, रिस्क मैनेजमेंट में, फ्रॉड में है, ट्रेजरी में है, सिक्योरिटी लीगल और कॉर्पोरेट क्रेडिट में वैकेंसी है। पोजीशन पोस्ट क्या क्या है, मैनेजर की है, असिस्टेंट मैनेजर की है, डेप्यूटी जनरल मैनेजर की है। टोटल जो वैकेंसी है 136 वैकेंसी है। उसके बाद रिजर्वेशन जो कैटेगरी वाइज वैकेंसी आप लोग हर एक पोस्ट की चेक कर सकते हैं, ये कैटेगरी वाइज वैकेंसी है। अब एक एक करके एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया देख लेते हैं, थोड़ा सा आराम से आप लोग को समझाऊंगा जिससे आप लोग का जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया वो समझ जाए। सबसे पहले ऑडिट की आती है, नंबर ऑफ वैकेंसी 6 है इसमें, और जो आप लोग की मिनिमम एज 28 होनी चाहिए और आप लोग की मैक्सिमम एज 40 होनी चाहिए। ग्रेड सी की ये जॉब है। इसका जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, एजुकेशन क्वालिफिकेशन क्या होनी चाहिए आप लोगों के पास, बी एस सी कर रखी हो आई टी ब्रांच से, बी टेक या बी ए कर रखी हो आई टी ब्रांच से, या फिर इलेक्ट्रॉनिक्स ब्रांच से, या फिर आप लोगों ने बी सी या B S C computer science या आई टी से कर रखी हो तो आप लोग इसका फॉर्म भर सकते हैं। या फिर graduate in any stream with certified information system auditor, ये सी आई से होना चाहिए तभी आप लोग इसको भर सकते हैं जो ग्रेजुएट हैं। या फिर एम एस सी होनी चाहिए आप लोगों के पास आई टी कंप्यूटर साइंस से, एम सी ए या एम टेक या एम ई होनी चाहिए इन सारे ट्रेड से। बाकी एक्सपीरियंस इसमें रिक्वायर्ड है मिनिमम 7 साल का आप लोगों के पास एक्सपीरियंस होना चाहिए in B F S I of the which 4 year should be in the relevant role as mention in the job description. तो ये इसका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया था। अगर अभी भी इसमें से कि कोई भी डाउट आप लोगों को आता है एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, क्राइटेरिया से रिलेटेड तो आप लोग कमेंट करके पूछेगा, वो डाउट मैं आप लोगों का कमेंट सेक्शन में क्लियर कर दूंगा। नेक्स्ट आती है आप लोगों की इकोनॉमिक्स की एक वैकेंसी है, minimum age 35, maximum age 45। जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया वो आप लोगों के पास पोस्ट ग्रेजुएट डिग्री होनी चाहिए इकोनॉमिक्स में।
या फिर business economics from the university recognise by the India recognise by the India for its regulatory bodies. Candidate with PhD economics research experience in BFSI will be preferred, उनको ये प्रेफरेंस दी जाएगी। एक्सपीरियंस दस साल का रहेगा minimum with seven year of relevant experience as a officer in schedule commercial या किसी भी बैंक में आप लोगों के पास सेवन ईयर का एक्सपीरियंस भी होना चाहिए। उसके बाद नेक्स्ट देख लेते हैं, जनरल मैनेजर ग्रेड बी की है, इसमें भी सेम है, पोस्ट ग्रेजुएट डिग्री होनी चाहिए आप लोगों के पास इकोनॉमिक्स में और फोर ईयर का आप लोगों के पास वर्क एक्सपीरियंस होना चाहिए। उसके बाद नेक्स्ट आती है आप लोगों की रिस्क मैनेजमेंट वाली इंफॉर्मेशन सिस्टम में नंबर दो, नंबर ऑफ वैकेंसी टू है इसमें और एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या आप लोगों के पास बीए हो या बीटेक हो कंप्यूटर साइंस में, आईटी में हो, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी में, इनमें से किसी भी ट्रेड में अगर आप लोगों ने बीटेक कर रखी है और आप लोगों के पास टेन ईयर का एक्सपीरियंस है तो आप लोग इस फॉर्म को भर सकते हैं। उसके बाद नेक्स्ट आता है आप लोगों का रिस्क मैनेजमेंट। तो risk management information system number of vacancy four है। Assistant general manager grade C की इसमें ग्रेड रहेगा आप लोगों का। एजुकेशन क्वालिफिकेशन बीए कर रखी हो, बीटेक कर रखी हो कंप्यूटर साइंस में, इनमें से किसी भी ट्रेड में आप लोगों ने अगर ये कर रखी है बीए या फिर बीटेक तो आप लोग इस फॉर्म को भर पाएंगे। या फिर आप लोगों ने एमसीए कर रखी हो, एम एम एस सी करो कंप्यूटर साइंस से, तब भी आप लोग इस फॉर्म को भर सकते हैं। Professional candidate will be preferred, तो इनसे अगर आप लोगों के पास कोई सर्टिफिकेट है तो उनको प्रेफरेंस दी जाएगी। उसके बाद एक्सपीरियंस कितना रहेगा, तो सात साल का आप लोगों के पास एक्सपीरियंस होना चाहिए जिससे आप लोग इसकी एलिजिबिलिटी फुलफिल कर पाओगे। उसके बाद नेक्स्ट आता है आप लोग का रिस्क मैनेजमेंट में इंफॉर्मेशन सिस्टम में नंबर ऑफ वैकेंसी छः है, ग्रेड आप लोग का मैनेजर है। इसमें भी same same education qualification criteria है, बी ई हो या बी टेक हो इन सारे ट्रेड में तो आप इसका फॉर्म भर पाएंगे। एम सी ए या एम एस सी हो तो आप फॉर्म भर भर पाओगे इसका। और professional certification will be preferred, जिनके पास ये सर्टिफिकेट होंगे तो उनको प्रेफरेंस दी जाएगी। एक्सपीरियंस इसमें भी चार साल का रहेगा। उसके बाद नेक्स्ट देख लेते हैं, नेक्स्ट आती है आप लोगों की क्रेडिट रिस्क हो गया, मार्केट रिस्क होगा, टेक्निकल हो गया। नंबर ऑफ वैकेंसी इसमें दो, तीन, चार और यहाँ पर तीन वैकेंसी है। चार्टेड अकाउंट इसकी आप लोगों के पास सी है तो आप लोग ये भर पाओगे क्रेडिट रिस्क वाला। ग्रेजुएट डिग्री इन इकोनॉमिक्स है तो आप लोग ये भर पाओगे क्या मार्केट रिस्क वाला। B A B tech in computer science, इनमें से किसी भी ट्रेड में आप लोगों ने बी ए या बी टेक कर रखी हो टेक्निकल वाला भर पाओगे। इसमें आप लोगों का चार साल का एक्सपीरियंस है, यहाँ पर भी आप लोगों का चार साल का एक्सपीरियंस है और यहाँ पर भी आप लोगों का फोर ईयर का एक्सपीरियंस है। उसके बाद नेक्स्ट आती है आप लोगों की fraud risk management specially digital banking channel में नंबर ऑफ वैकेंसी एक है। ग्रेजुएट इन एनी डिसिप्लिन, आप लोगों ने सिंपली ग्रेजुएशन कर रखी हो तो आप लोग इसका फॉर्म भर पाओगे, लेकिन मिनिमम आप लोगों के पास टेन ईयर का एक्सपीरियंस होना कंपलसरी है। उसके बाद नेक्स्ट आती है आप लोगों के फ्रॉड रिस्क मैनेजमेंट, इसमें आप लोगों की चार वैकेंसी है। इसमें भी आप लोगों के पास सिंपल ग्रेजुएशन होनी चाहिए और लेकिन आप लोगों के साथ सात ईयर का एक्सपीरियंस होना चाहिए और सर्टिफिकेट होना है बी एफ एस आई वाला, इंश्योरेंस टेक फाइनेंशियल टेक्नोलॉजी सेक्टर वाला, तो ये आप लोग ध्यान रखिएगा। उसके बाद नेक्स्ट देख लेते हैं, नेक्स्ट आती है आप लोगों की ट्रेजरी में। ट्रेजरी में नंबर ऑफ वैकेंसी फाइव है और इसमें आप लोग सिंपल सिंपल ग्रेजुएटर चाहिए, ग्रेजुएशन कर रखी हो और उसके बाद आप लोग के पास चार ईयर का एक्सपीरियंस होना चाहिए, तब आप लोग इस फॉर्म को भर पाएंगे। उसके बाद नेक्स्ट आता है आप लोग का प्रीमाइसिस में पांच वैकेंसी है, बी ए बी टेक सिविल से कर रखी हो या इंजीनियरिंग से कर रखी हो, इलेक्ट्रिकल इलेक्ट्रॉनिक्स से कर रखी हो, सात साल का एक्सपीरियंस है तो आप लोग इसके लिए एलिजिबिलिटी रखते हो।
उसके बाद नेक्स्ट आती है आप लोगों की सिक्योरिटी की, तो इसमें आठ वैकेंसी है। सिंपली आप लोगों के पास ग्रेजुएशन होनी चाहिए और मिनिमम चार साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए, तो आप लोग इसका फॉर्म भर पाओगे। तो ये सिक्योरिटी वाला है। उसके बाद लीगल वाला देख लेते हैं, दो वैकेंसी है, इसमें ग्रेजुएशन होनी चाहिए आप लोगों के पास लॉ में, इन कहीं से भी कर रखी हो। उसके बाद दस साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए, तो आप लोग इसके एलिजिबिलिटी रख पाओगे। उसके बाद नेक्स्ट आता है आप लोग का लीगल में, लीगल में फोर वैकेंसी है, ग्रेजुएशन इन लॉ होनी चाहिए आप लोगों के पास और फोर ईयर का एक्सपीरियंस होना चाहिए as is mention in the notification. उसके बाद नेक्स्ट देख लेते हैं फाइनेंस एंड अकाउंट्स में, तो असिस्टेंट मैनेजर की पोस्ट है, चार्टेड अकाउंट होना चाहिए आप लोगों के पास और सात साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए रिलेवेंट इन चार फोर ईयर्स, तो आप लोग ये भर पाओगे। उसके बाद कॉर्पोरेट क्रेडिट में देख लेते हैं, इसमें बीस वैकेंसी है, असिस्टेंट मैनेजर सी की है और मैनेजर बी की है। पोस्ट ग्रेजुएशन होनी चाहिए यहाँ पर आप लोगों के पास और यहाँ पर सिंपली ग्रेजुएशन होनी चाहिए। यहाँ पर सात साल का एक्सपीरियंस चाहिए आप लोगों के पास और यहाँ पर फोर ईयर का एक्सपीरियंस चाहिए होता है। तो इसमें जो सारी रिक्रूटमेंट है, एक तो वो एक्सपीरियंस होल्डर के लिए है, एक्सपीरियंस होल्डर के लिए, फ्रेशर के लिए कोई भी रिक्रूटमेंट नहीं है। और एक स्पेशल का ही है, हर, हर पोस्ट के लिए एक स्पेशल क्वालिफिकेशन रिक्वायर होती है, इसलिए इसका नाम स्पेशल ऑफिसर कैडर रखा गया है। तो ये IDBI की रिक्रूटमेंट थी, सारी इन्फॉर्मेशन मैंने दे दी है। इसका जो पे अलाउंस है वो आप लोग देख सकते हैं। ग्रेड डी का आप लोगों का छिहत्तर हज़ार दस होगा, ग्रेड सी का तिरसठ आठ सौ चालीस होगा, ग्रेड बी का अड़तालीस एक सौ सत्तर रहेगा। उसके बाद posting and initially appointment all post will be probation period, एक साल का प्रोबेशन पीरियड होगा। उसके बाद आप लोगों को फाइनल सेलेक्ट किया जाएगा। सिलेक्शन प्रोसीजर क्या रहेगा? The selection process of post position will be comprise preliminary screen, एक आप लोग का प्रिलिमिनरी एग्जाम होगा। In the application form upload in the, the candidate after preliminary screening without verification of documents will be provision for all post cad will be subjected to verification with original. उसके बाद आप लोगों का फाइनल मेरिट बनेगी। उसके बाद जो नेक्स्ट इन्फॉर्मेशन है तो आप लोग को पता ही है एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या क्या है, मैं बता चुका हूँ। National seat, minimum age, maximum age सारी हम लोग देख चुके हैं। उसके बाद रिजर्वेशन तो दिया ही जाएगा इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन को। अदर एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे। डॉक्यूमेंट्स क्या क्या अपलोड होंगे। फीस आप लोग देख लीजिए, जो एससी कैटेगरी के कैंडिडेट है उनकी 200 और जनरल कैटेगरी के कैंडिडेट को 1000 पे करनी पड़ेगी। मोड ऑफ पेमेंट आप लोग का फीस का ऑनलाइन रहेगा। और अप्लाई आप लोग कब से कर, कर पाएंगे तो मैंने आप लोग को बता दिया, एक जून से पंद्रह जून तक आप लोग ये फॉर्म फिल कर सकते हैं। कट ऑफ डेट एक मई दो हज़ार तेईस है, ऑलरेडी बता चुका हूँ ऊपर। उसके बाद जो इन्फॉर्मेशन देनी है बस यही इन्फॉर्मेशन थी। अगर किसी भी इन्फॉर्मेशन में आप लोगों को कोई डाउट आता है एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया से रिलेटेड या एज क्राइटेरिया से रिलेटेड, तो आप लोग कमेंट करके पूछ लीजिएगा, वो डाउट आप लोगों का कमेंट सेक्शन में क्लियर हो जाएगा। अगर highstudy चैनल की ओर से दी गई इन्फॉर्मेशन पसंद आती है तो आप वीडियो को लाइक कर सकते हैं और अगर चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब रखिए, जिससे आप लोगों को हर एक रिक्रूटमेंट की नोटिफिकेशन की जानकारी सबसे पहले मिलती रहे। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। Thank you.